चिल्रन हम यह वाला प्रोग्राम देखेंगे आज जिसमें यह expression है आपको programming term में solve करना है तो हमने यहाँ पर प्रोग्राम 2 ले लिया है नाम प्रोग्राम का और method का नाम लिख दिया है अभी हाँ पर हम क्या करेंगे सबसे पहले हम एक double variable declare करेंगे double data type क्योंकि यहाँ पर देखेंगे आप x plus 3 upon 6 minus 2x plus 5 upon 3 I am taking the value of x as 5 तो हम क्या करते हैं यहाँ पर x के value को 5 से initialize कर देते हैं क्योंकि यह double value है यह हमने double data type लिया है ठीक है अब हमें इसको find out करना है तो हम इसका answer भी double के अंदर ही store करेंगे let's say double हमने variable हम ले ले लेते है result और इसको हम ऐसे लिखेंगे x plus 3 divided by 6 minus 2 multiply by x plus 5 divided by 3 answer इसके अंदर store हो गया है result के अंदर अब यहाँ पर simply आप print कर देंगे system.out.printlm result of the given expression okay result of the expression is where it is stored result variable के अंदर ठीक है यहाँ पर इसको class को close कर, method को close करेंगे और class को close कर देंगे और class को close कर देंगे ठीक है बहुत ही simple प्रोग्राम है आप easily solve कर पाएंगे प्रोग्राम हम नह सम्सिपों करेंगे